पैरे बच्चों आप सभी का स्वागत है हमारे चेनल दियर डिपी सर लर्ण विद फन में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कक्षा 10 जैसा कि आपको दिख रहा है कक्षा 10 की जो विज्ञान विशे है उसके विशे में बात करने वाले है आज 3 अगस्ट 2021 का आज का यह हमारा वर्क है अध्याई 2 अध्याई 2 अमल और शारक यंग लवन वाला जो चेप्टर है उसके बारे में आज का यह वर्क शीट है उसके बात करने वाले हैं तो चलिए इससे पहले शुरुवात करने से पहले मैं आप सभी से कहना चाहूंगा अगर आप हमारी चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सस्क्राइब कर लीजे ताकि आने वाला जो होम वर्क है क्विज उसके सारे आपको सोल्यूशन मिल्स के तो चलिए बिना किसी देरी के हम बात करते हैं आज का मारा पहला प्रशन है अमल और सार में क्या अंतर बताईए अमल और सार में अंतर बताईए आपको क्लियर देख रहा होगा उमीद कर रहा हूँ पहला जो प्रशन है अमल और सार में अंतर बताईए तो इस प्रशन का अंसर देखते हैं तो ये रहा मारा फर्स्ट प्रशन का अंसर है अमल और सार में अंतर तीकि अमल स्वाद में खटे होते हैं और शार स्वाद में कडवे होते हैं पहला अंतरी हो गया दूसरा अंतर है अमल नीले लिटमस पत्र को लाल कर देते हैं जबकि शार लाल लिटमस पत्र को नीला कर देते हैं तीसरा प्रशन अमल का pH मान 7 से कम होता है जबकि शार का pH मान 7 से अधिक होता है और जैसा कि अमल के उदारण हम में हम ले सकते हैं प्रश्ण नमबर दो जानते हैं प्रश्ण नमबर दो जानते हैं गंदिये सूचक किसे कहते हैं गंदिये प्राकरतिक और संसलेसित सूचकों के दो-दो उधारण लिखिए तो इनके उधारण देखते हैं और इस प्रश्ण का अंसर देखते हैं दूसरे प्रश्ण का अंसर ये रहा कुछ एसे पदार्थ जिनकी गंद अमलिये या सारी अमाध्यम से बिन हो जाती है उन्हें गंदिये सूचक कहते हैं पदार्थ जिनकी गंद अमलिये या सारी अमाध्यम से बिन हो जाती है उसे गंदिये सूचक कहते हैं इसमें प्राकरती गंदिये सूचकों में हम ले सकते हैं लोग का तेल है कर्टी हुई प्याज है जबकि संक्ष्लेश्चिप्त जो गंदिये सूचक है उन्हें तनु होता है लिटमस पत्र होता है पेपर होता है वो लिटमस होता है वो किस से प्राप्त होता है लिटमस तो इसका आंसर देखते हैं तो तीसरे प्रशन का आंसर यह रहा यह देखते हैं तीसरे प्रशन का आंसर यह रहा लिटमस बेंगनी रंग का रंजक होता है जो थेलो प्रश्न नमबर 4 चूने के पानी में CO2 प्रवाइट करने पर चूने के पानी का रंग दूदिया क्यों हो जाता है अगर इसमें अत्यतिक मात्रा में CO2 प्रवाइट की जाए तो क्या प्रवाव पड़ेगा या होने वाली अभी क्रिया का सम्मिकरण भी लिखिएगा चूने के पानी में CO2 यानि carbon dioxide प्रवाइट करने पर चूने के पानी का रंग दूदिया हो जाता है क्योंकि चूने का पानी CO2 से क्रिया करके स्वेट अक्षेप C8CO3 बनाता है जिसका सम्मिकरण भी हम लिख सकते हैं ये सम्मिकरण देर की लिख सकते हैं और अत्यदिक CO2 carbon dioxide प प्रशन नमबर पांच हमारा पांचवा और अंतिम प्रशन सपेद कपड़े पर लगे हल्दी के दाग को साबून से रगडने पर क्या प्रभाव पढ़ता है और क्यों पढ़ता है तो इसका अंसर है पांचवे प्रशन का अंसर ये देखिए आप ये रहा ये लास्ट है साबून से रगडने पर दब्बे का रंग बूरा लाल हो जाता है क्योंकि साबून में कास्टिक सोटा पाया जाता है जो सारी प्रकृति का होता है और उसके सारी प्रकृति के होने से हल्दी से क्रिया करके बूरा लाल रंग कर देता है इस करन सपेद कपड़े पर लगे हल आसा लाइक लाइक कीजिए वीडियो पूरा देखने के लिए आप सभी का दन्यवाद